How to buy a second hand या फिर Used smartphone, आज की इस video par main ap saviko batane wala hoon. Guys, आप सभी को पता है ये कोरोना वायरस आने के बाद smartphone की डिमांड कितना ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर एक टीचर है तो उसको भी smartphone चाहिए ऑनलाइन क्लास कराने के लिए, अगर कोई स्टूडेंट है तो उसको भी एक smartphone चाहिए ही चाहिए ऑनलाइन क्लास करने के लिए। या फिर कोई ऐसा जो है ऑफिस में काम करते हैं वो इतना ज़्यादा काम की वजह से उसका smartphone ख़राब भी हो सकता है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम भी आ सकते हैं और अभी वो प्रॉब्लम वो फिक्स भी नहीं कर पा रहे हैं और उसको ये काम करने के लिए चाहिए एक smartphone. अभी हो सकते हैं वो एक नया smartphone नहीं खरीद पा रहे, उसके पास पैसा नहीं भी हो सकते। चाहिए कि स्टूडेंट भी है वो भी एक नया smartphone नहीं परचेस कर पा रहे, उसको चाहिए एक सेकेंड हैंड या फिर Used smartphone जो थोड़ा सा जो नए smartphone होते हैं उससे थोड़ा सा सस्ते में मिल सकता है। लेकिन guys आपको एक सेकेंड हैंड या फिर Used smartphone लेने से पहले आपको किन किन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, आपको उस सेकेंड हैंड या फिर Used smartphone पर क्या-क्या टेस्ट करना पड़ेगा ताकि आपको एक बेस्ट smartphone मिल सके, वो भी Used smartphone. सो आज के इस video par main ap saviko वो सब कुछ बताऊंगा। सो आप लोग अगर जानना चाहते हैं ये सब कुछ तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। Hello guys, I am Joydeep and आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल Joydeep पर। ओके guys, आपको सबसे पहला जानना है कि जो सेलर है, जो फ़ोन को सेल कर रहे हैं, वो असल में क्यों इस फ़ोन को सेल करना चाह रहा है, आपको सबसे पहले ये जानना पड़ेगा। दूसरा आता है, आपने जान लिया कि मान लीजिए उसको चाहिए एक कुछ एक्स्ट्रा फीचर वाले smartphone, इसीलिए वो इस smartphone को सेल करना चाह रहे हैं। सो, अभी आपको क्या देखना है, आपको देखना है smartphone की जो फिजिकली जो भी प्रोडक्ट आता है, जैसे कि smartphone की बॉक्स, smartphone की चार्जर, बैटरी, ब्लूटूथ या फिर सॉरी ब्लूटूथ नहीं, हेडफोन, चाहे वो वायरलेस हो गया या फिर टाइप सी हो गया, कुछ भी है। सो आप हेडफोन को देख भी सकते हैं, नहीं भी देख सकते, लेकिन आपको जो है मोबाइल की चार्जर, बॉक्स एंड मोबाइल की बैटरी को सबसे पहले देखना पड़ेगा। Guys जो नेक्स्ट आता है वो है guys mobile की बिल, या फिर आप कह सकते हो मोबाइल की इनवॉइस, चाहे वो ऑनलाइन से परचेस किया हो या फिर ऑफलाइन से परचेस किया हो, उसका एक पर्टिकुलर बिल ज़रूर रहेगा उसके पास। अगर आप देखते हो कि उसके पास इसका किसी भी तरह का बिल नहीं है तो आप उस फ़ोन को मत खरीदे, मैं आप सभी को यही सजेस्ट करूंगा। अब guys यहाँ पर नेक्स्ट आता है वो है guys फ़ोन की फीचर्स। आपको देखना है कि आप जिस फ़ोन को परचेस करना चाह रहे हैं उस फ़ोन की सारे फीचर्स अच्छी तरह से काम कर रहा है या फिर नहीं। फ़ोन की कैमरा क्वालिटी कैसी है, फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी कैसी है, आप चाहे तो एक दो दिन उसको ट्रायल भी ले सकते। सो ये अभी सेलर एंड आपके ऊपर डिपेंड करते हैं कि वो आपको ट्रायल पर देगा या फिर नहीं देगा।
एंड नेक्स्ट आता है गाइस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो है गाइस IMEI number. आपको देखना है कि बिल का जो IMEI number है एंड smartphone की जो IMEI number है वो सेम है या फिर अलग है। अब गाइस आपको बिल पर तो IMEI number देखने को मिल जाएगा, लेकिन आप smartphone पर, उसी smartphone पर IMEI number को कैसे पता करेंगे, बहुत ही आसान है। आप गाइस सिंपली smartphone की जो डायल पैड होता है उसको ओपन कीजिए, वहाँ पर आप टाइप कीजिए star hash zero six hash, फिर आपके पास उस फ़ोन का IMEI number आ जाएगा। सो आपको यहाँ पर चेक करना है कि फ़ोन का IMEI number and bill का IMEI number same है या फिर अलग है। अगर देखते हो आप दोनों की नंबर सेम है तो आप उस फ़ोन को ले सकते हो। वेट गाइस, ले तो सकते हो, लेकिन यहाँ पर और एक प्रॉब्लम है गाइस, IMEI number बहुत टाइम ऐसा होता है कि वो ब्लॉक्ड हो जाता है उस फ़ोन का, मतलब अगर कोई वो कोई चोरी हुआ फ़ोन होगा तो उसका IMEI number block कर देता है। सो, इस टाइम आपको ये भी चेक करना है कि आप जिस फ़ोन को परचेस कर रहे हैं उसकी IMEI number open है या फिर ब्लॉक है। कैसे चेक कर पाएंगे वो मैं आप सभी को बताऊंगी वीडियो के लास्ट में। उसके पहले और भी कुछ बात मैं आप सभी को यहाँ पर शेयर करना चाहता हूँ एक Used फ़ोन खरीदने से पहले। नेक्स्ट आता है गाइस फ़ोन की कॉस्ट। गाइस आप फ़ोन को देखिए कितना ज़्यादा उसका यूज़ टाइम है उसके, उसको देखिए, फिर आप मतलब फिर आप डिसाइड कीजिए कि इस फ़ोन की कॉस्ट कितना हो सकता है। अभी कॉस्ट आप दोनों के आ, मतलब आप दोनों यहाँ पर फिक्स करेंगे, सेलर एंड बायर। आप बायर है और जो सेल कर रहे हैं, जो फ़ोन दे रहे हैं वो सेलर है, ये आप दोनों के बीच उसका कॉस्ट फिक्स होगा। इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, आपको जैसा वो जैसा बोलेगा आप जैसा बोलेंगे, जितने आप मतलब आप जितने में ले सकते हैं आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके गाइस, अब मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप IMEI number को, फ़ोन की IMEI number को कैसे चेक कर सकते हैं कि ये ब्लॉक है या फिर ओपन है। तो गाइस आपको उस smartphone की IMEI number को चेक करने के लिए आपके पास अगर कोई लैपटॉप या फिर पीसी है तो आप उसको ओपन कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल पर भी इसको कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पर अपने लैपटॉप को ओपन किया है। अभी मैं सिंपली लैपटॉप की एक ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। सो ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्या सर्च करना है, W W W dot I M E I dot info. So ये लिख के आपको सिंपली सर्च करना है। फिर सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा आ जाएगा रिजल्ट। सो ऐसा रिजल्ट आने के बाद आपको सबसे पहले जो लिंक आपके पास दिख रहा है इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। सो आपको इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सो ऐसे इंटरफेस आने के बाद आपको यहाँ पर IMEI number को चेक करना है। तो यहाँ पर आपको आपने जिस smartphone को लेने के बारे में सोच रहे हैं उसके IMEI number को यहाँ पर डालना पड़ेगा। सो मैं यहाँ पर अपने smartphone की IMEI number को डालता हूँ। सो तब तक के लिए मैं इस वीडियो को पॉज कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने अपने IMEI number को यहाँ पर डाल दिया है। अभी मैं यहाँ पर सिंपली चेक पर क्लिक करूँगा। सो गाइस यहाँ पर चेक पर क्लिक करने के टाइम आपके पास यहाँ पर I am not a robot जो ऑप्शन आ रहा है, जो कैप्चा आ रहा है, इस कैप्चा को आपको कंप्लीट करना है, then verify. सो अभी मेरा यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। सो अभी मैं सिंपली यहाँ पर चेक पर क्लिक करूँगा।
हमें जानना है कि ये जो smartphone है इसकी IMEI number block है या फिर ओपन है। सो, आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल रहा है phone black list check check simple. So आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। सो, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने अगर मेरा IMEI number black list पर होगा तो यहाँ पर दिखाएगा, अगर नहीं होगा तो ये नहीं दिखाएगा। सो सिंपली यहाँ पर चेक ब्लैक लिस्ट स्टेटस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ लोडिंग हो रहा है। सो, अभी लोडिंग होने के बाद देखिए सैमसंग की तरफ से ये चेक किया जा रहा है मेरे इस नंबर को, IMEI number को, एंड यहाँ पर और भी कुछ टाइम ले रहा है। सो आप देख सकते हैं मेरे जो ब्रांड आ चुका है सैमसंग मॉडल है, यहाँ पर मेरा IMEI number है एंड आप यहाँ पर ब्लैक लिस्ट स्टेटस देख सकते हैं, टोटली क्लीन है। सो आपको भी यही देखना है कि आप जिस smartphone को खरीद रहे हैं उसकी ब्लैक लिस्ट स्टेटस यहाँ पर क्लीन होना चाहिए, तभी आप उस smartphone को खरीदेंगे। तो आप लोग गाइस इस प्रोसेस को फॉलो करके आसानी से पता लगा सकते हैं कि आप जिस फ़ोन को परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं, सेकेंड हैंड या फिर Used smartphone, उसका IMEI number block है या फिर ओपन है। तो आपने देखा कि आज के इस video par maine ap saviko bataya ki ek Used smartphone kharidne se pehle apko किन किन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना है ताकि आप बाद में एक बेस्ट से बेस्ट Used smartphone ले सकते हैं। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आप सभी से किसी दूसरे video पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।